आज के लेक्चर में आप ये सीखेंगे कि Dreamweaver के इंटरफेस पर रहते हुए आप किस तरीके से उसके अंदर डिफरेंट किस्म के वेब ब्राउज़र्स को अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, उसका एक प्रोसेस होता है कि आपने सबसे पहले डिफरेंट वेब ब्राउज़र्स को इंटरनेट से डाउनलोड करना होता है। और आपने अब तक जितने भी लेक्चर देखे हैं, ये बात आपने नोट की होगी कि मैंने अब तक जितना भी काम किया है <clears throat> उसको प्रीव्यू किया है इंटरनेट एक्सप्लोरर पे, क्योंकि इंटरनेट एक्सप्लोरर वो वेब ब्राउज़र है जो कि डिफ़ॉल्ट में मौजूद होता है। ठीक है, तो आप को जो है उसकी Dreamweaver में सेटिंग करनी पड़ती है, यानी अगर आप किसी वेब पेज को अपने रिक्वायर्ड वेब ब्राउज़र में देखना चाहते हैं तो उसके लिए क्या स्टेप्स होंगे, ये हमारा आज का टॉपिक है। ठीक है, Dreamweaver cc 2015 के इंटरफेस पे मैं इस वक्त मौजूद हूँ। यहाँ पर हम जाएंगे, सबसे पहले जिस ऑप्शन पे जाएंगे वो है एडिट और प्रेफरेंसेस। ठीक है, ये कंट्रोल प्लस यू इसकी शॉर्टकट की है। जब मैं इस पर क्लिक करूँगी तो आप देखें यहाँ कैटेगरी के नीचे एक है, एक ऑप्शन है प्रीव्यू इन ब्राउज़र। ठीक है, मैं इस पर क्लिक करूँगी तो आप देखें ब्राउज़र के साथ प्लस और माइनस साइन है, यानी इसके ज़रिए से आप किसी भी वेब ब्राउज़र को इसमें एम्बेड करके बआसानी जो है वो अपना प्रीव्यू देख सकते हैं। ठीक है ना, अब मेरे अनफॉर्चुनेटली मेरे सिस्टम में इस वक्त जो है वो दो ब्राउज़र ही अपलोड हैं, जो कि एक तो गूगल क्रोम है जो कि काफ़ी पहले मैंने किया था। अब यहाँ पर होता क्या है कि प्लस साइन पर और करके आपने इसको लोकेशन देनी होती है, यानी पहले आप वेब ब्राउज़र को इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद आप इसको Dreamweaver पे अपलोड करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे मैं प्लस साइन पे अगर मैं क्लिक करती हूँ तो आप देखें यहाँ पर क्या आ रहा है, ऐड ब्राउज़र और एप्लीकेशन, यानी कि आपको जिस जिस ड्राइव में आपने ब्राउज़र को इंस्टॉल किया है वो ब्राउज़र उसकी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, वो आप इसको वो करेंगे। फिर प्राइमरी ब्राउज़र और सेकेंडरी ब्राउज़र का भी एक इसमें प्रोसेस होता है। ठीक है, और फिर ओके करेंगे तो ये वेब ब्राउज़र जो है वो आपके पास आ जाएगा। ठीक है, अब ये पूरा प्रोसेस मैं आपको करके बताती हूँ। ठीक है, इसको मैं क्लोज़ कर देती हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम इंटरनेट पर जाएंगे। ठीक है, इंटरनेट पर जाएंगे और गूगल क्रोम पे मैं ज़ाहिर इस वक्त मौजूद हूँ। हम जो दो ब्राउज़र्स हैं जैसे कि मोज़िला फायरफॉक्स है और सफारी है, ठीक है ना, ये दोनों डाउनलोड करते हैं। ठीक है ना, मोज़िला फायरफॉक्स फ्री डाउनलोड, ठीक है, ये हम लिख देते हैं। ठीक है, इस पर हम क्लिक करते हैं फ्री वेब ब्राउज़र मोज़िला। ठीक है, इसको हम क्लिक करते हैं। सही है, यहाँ पर हम करेंगे डाउनलोड नाउ। ठीक है, आप देख रहे हैं ये हमारे ब्राउज़र जो है ये हमारे डाउनलोड फोल्डर में जा रहा है। ठीक है, हम यहीं पर इसको शो इन अ फोल्डर कर देते हैं। ठीक है, और इसको यहीं पे इंस्टॉल कर देते हैं। ठीक है, आप देखें कि ये आ गया है। ठीक है, इसको येस कर देते हैं और इसको डाउनलोड कर लेते हैं अपने पास।
ठीक है, ये आप देख रहे होंगे मोज़िला फायरफॉक्स मेरे सिस्टम में इंस्टॉल हो गया। ठीक है, अब इसको हम लोकेलिटी किस तरह देंगे Dreamweaver में, इसके लिए हम जाएंगे Dreamweaver में। ठीक है, और यहाँ पर हम एडिट में जाएंगे, प्रेफरेंस पे जाएंगे और प्रीव्यू इन ब्राउज़र पे जाएंगे। यहाँ से जो है वो हम प्लस साइन को क्लिक करेंगे और नेम जो है वो ब्राउज़र का है, जो रियल नेम है मोज़िला फायरफॉक्स। ठीक है, यही नाम हम दे देते हैं। ठीक है, और एप्लीकेशन जो है वो लोकेशन पूछ रहा है कि आपने किस ड्राइव में उसको किया है। ठीक है, यहाँ से हम इसकी जो है वो देख लेते हैं। सी में यूज़र्स, यूज़र्स में जाएंगे और एस पी सी। ठीक है, और इसमें मेरा ख्याल है डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर है, सही है। हाँ, ये आप देख रहे हैं फायर फायरफॉक्स इंस्टॉलर। ठीक है, ये हमने इसको क्लिक करना है और ओपन करना है। ठीक है, और इसको ओके कर देना है। इसको आप प्राइमरी ब्राउज़र या सेकेंडरी ब्राउज़र बना सकते हैं। उससे क्या होता है कि अगर हम हम प्राइमरी ब्राउज़र सेकेंडरी ब्राउज़र पे क्लिक करेंगे या प्राइमरी पे करेंगे तो हमारा वो फर्स्ट टाइम जो है वो फिर हमारा इंटरनेट उसी पे चलेगा। ठीक है, मैं अभी फ़िलहाल ना इसको प्राइमरी ब्राउज़र बनाना चाहती हूँ ना सेकेंडरी, क्योंकि मेरा जो फेवरेट है वो गूगल क्रोम है, उसमें ऑलरेडी जो है वो मेरा इंटरनेट चलता। अब हमें अगर इसको व्यू करना है तो किस तरह करेंगे ये भी अभी हम देखते हैं। दूसरा जो हमारा ब्राउज़र है वो है एप्पल सफारी। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, दोबारा से जाएंगे इस पर। ठीक है, स्टार्ट ब्राउजिंग पे आप यहाँ पर ज़ाहिर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप वेब ब्राउजिंग कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल नहीं करना चाह रही। ठीक है, अब यहाँ पर हम जाएंगे गूगल क्रोम में और लिखेंगे एप्पल सफारी फ्री डाउनलोड। ठीक है ना, एप्पल सफारी नाम है, एप्पल कंपनी का जो है वो वेब ब्राउज़र है और बहुत अच्छा वेब वेब ब्राउज़र है एप्पल सफारी। बहुत सारे लोग इसको ब्राउजिंग के लिए यूज़ करते हैं। फ्री डाउनलोड फॉर विंडोज़, ये फाइल हिप्पो से भी आप कर सकते हैं, सफारी सपोर्ट डाउनलोड यहाँ से भी कर सकते हैं। ठीक है, ये इनका आइकॉन है सफारी का वालों का। ठीक है, Safari get the latest version, इस पर हम जाते हैं, डाउनलोड पे क्लिक करते हैं। ठीक है, थोड़ी देर में डाउनलोडिंग इंस्टॉल हो जाएगी। होंगे यहाँ पर <clears throat> विंडोज़ के कॉर्नर पे ये जो है सफारी सेटअप एक्जी के नाम से ये डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है। ठीक है, फाइल हिप्पो से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। सही है, अब यहाँ से हम क्या करेंगे, शो इन द ब्राउज़र कर देंगे और इसी सी ड्राइव में ही हम इसे इंस्टॉल कर लेंगे।
ठीक है, नेक्स्ट पर हम क्लिक करेंगे। I do not I accept the term and services, इस पर क्लिक करके नेक्स्ट पर जाएंगे। Install Safari desktop shortcut, make Safari default browser for all users, ठीक है, इसको हम अनचेक कर देते हैं फ़िलहाल। ऑटोमेटिकली अपडेट सफारी, ठीक है, नेक्स्ट। और सी प्रोग्राम फाइल 86 और सफारी, ठीक है, हम चाहें तो इसको किसी और ड्राइव में भी कर सकते हैं, जैसे कि चेंज करके हम इसको कर देते हैं डी में, ठीक है ना, डी ड्राइव में हम कर देते हैं, सॉरी एफ में कर देते हैं, जी में जाते हैं, यहाँ पर एक न्यू फोल्डर बना लेते हैं एप्पल सफारी, ठीक है, इसमें सफारी इसका नाम एंटर कर देते हैं और इसी के अंदर हम जी सफारी के अंदर हम इंस्टॉल कर देते हैं। ये सफारी ब्राउज़र जो है वो हमारे पास इंस्टॉल हो गया, ठीक है। अब हम जाते हैं, कहाँ जाएंगे जी, हम जाएंगे Dreamweaver पे और यहाँ पर एडिट प्रेफरेंसेस पे जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पर एक और वेब ब्राउज़र को यहाँ पे ऐड कर लेंगे, उसका नाम है सफारी, ठीक है, और इसकी लोकेशन क्या थी, जी जी ड्राइव में मैंने अपने सेव किया था, ठीक है, ई एफ जी, और सफारी फोल्डर के अंदर ही था, ठीक है, एस फोल्डर का नाम भी हमारा इंस्टॉल हुआ हुआ है, ठीक है। और ये जो एप्लीकेशन है इसको आपने जो है वो क्लिक करना है, ठीक है, ठीक है, और ओपन करना है। प्राइमरी और सेकेंडरी अभी फ़िलहाल मैं कुछ नहीं बना रही, सही है, ओके करके और अप्लाई करना है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है आपने प्रीव्यू यूजिंग टेम्प्रेरी फाइल्स को क्लिक करके अप्लाई करना है, ठीक है। और एडिट पर क्या होगा, एडिट पे आप इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसमें से किसी एक को हम जो है वो प्राइमरी और सेकेंडरी ब्राउज़र बना देते हैं। सेकेंडरी ब्राउज़र का मतलब ये होता है कि जब हम नेक्स्ट टाइम क्लिक करेंगे तो वही ब्राउज़र फिर हमारा सर्फिंग में, इंटरनेट सर्फिंग में यूज़ होगा, ठीक है। ठीक है, मैं मोज़िला फायरफॉक्स पे क्लिक कर रही हूँ और अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है, और यहाँ से इसको क्लोज़ कर रहे हैं, ठीक है। अब इसको प्रीव्यू हम किस तरह देखेंगे, आ, अब जब हम F12 करेंगे तो आप देखिएगा कि प्रीव्यू जो है ये फ़िलहाल तो यहाँ पर आ रहा है, ठीक है ना, ये है इंटरनेट एक्सप्लोरर। अब हमें इसको किसी दूसरे ब्राउज़र में करना है तो हम इसके लिए क्या करेंगे कि हमने जो ये जितने भी वेब ब्राउज़र्स हैं इसको किस तरह इंस्टॉल करना है और ऐड करना है अपने प्रेफरेंसेस पैनल में, ठीक है। अब यहाँ पर हमने प्रीव्यू करना है। प्रीव्यू किस तरह करेंगे डिफरेंट वेब ब्राउज़र्स पे अपनी वेबसाइट को, ठीक है। हमने ज़ाहिर उसको इंस्टॉल कर लिया है जितने भी ब्राउज़र्स थे। अब यहाँ पर आप देखें कि Dreamweaver के इंटरफेस पे मैं इस वक्त मौजूद हूँ cc 2015 के। यहाँ पर आपको सबसे कॉर्नर पे, मैं इसको हाईलाइट करके बता रही हूँ, एक अर्थ का एक आइकॉन नज़र आ रहा होगा, उसको आपने क्लिक करना है। इसके साथ नाम के साथ आ रहा है प्रीव्यू डीबग इन ब्राउज़र, ठीक है। इस पर हम क्लिक करेंगे, इसके छोटे से एरो पे हम क्लिक करेंगे तो आप देखें preview in Internet Explorer F twelve इसकी शॉर्टकट की है, प्रीव्यू इन मोजिला फायरफॉक्स और प्रीव्यू इन सफारी, ये दो मैंने जो अभी ऐड किए हैं वेब ब्राउज़र्स, ये इसमें नज़र आ रहे हैं, ठीक है ना। तो मैं प्रीव्यू इन मोजिला फायरफॉक्स पे जाता इस, इस तरीके से आप इंस्टॉल करेंगे तो डेफिनेटली, क्योंकि मेरा ये फेवरेट थिंग है मोजिला फायरफॉक्स, तो मैं इस पर ज़्यादा अपना, अपना टाइम वेस्टिंग करूँगी। दूसरा जो ब्राउज़र है वो है एप्पल सफारी, ठीक है ना। अब यहाँ पर प्रीव्यू पे जा, यहाँ पर जाकर इस आइकॉन पे जाके प्रीव्यू इन सफारी करेंगे तो आप देखेंगे हमारी वेबसाइट का जो वो है इसमें ये एप्पल सफारी है, माय फर्स्ट वेबसाइट, और इसके ये सफारी आइकॉन नज़र आ रहा है यहाँ पे, तो दैट मीन्स कि हम इस ब्राउज़र में मौजूद हैं, ठीक है ना। सफारी में हम अपने वेबसाइट का प्रीव्यू कर रहे हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके से हमें नज़र आ रहा है, सही है। और मैंने आपको ये भी बताया कि इसमें बहुत सारा काम अभी बाकी है, तो इसका प्रीव्यू कुछ इस तरह का नज़र आ रहा है। ये पूरी वेबसाइट हम इस Udemy के कोर्स में ना सिर्फ ये कि ये बना रहे हैं, बल्कि हम टेम्पलेट बेस्ड वेबसाइट भी बना रहे हैं, एक ई कॉमर्स बना रहे हैं और एक बहुत मज़ेदार खानों की जो रेस्टोरेंट मेन्यूज़ होते हैं, क्योंकि I am very fond of delicious food. हर इंसान की जो है कमज़ोरी होती है अच्छा खाना, तो उस पर जो है वो हम एक पूरा टेम्पलेट बनाएंगे और पूरी टेम्पलेट बेस्ड वेबसाइट बनाएंगे। तो बड़ा ज़बरदस्त सा ये लेक्चर है, बहुत ज़बरदस्त सा ये कोर्स है, जिसमें आप आ, मैं दावे से कह सकती हूँ कि अगर आप इसको परचेज़ कर लेंगे तो ये उर्दू और हिंदी ज़बान पर अपनी नौइयत का वो वाहिद कोर्स होगा जिसमें आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं होगी। Dreamweaver में तमाम फीचर्स जो है वो इस, इसको बहुत डिटेल में बताया जाएगा, ठीक है। और ये ज़ाहिर है कि मेरे वे ऑफ टीचिंग से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि मेरी कोशिश यही होती है कि मैं हर चीज़ को बहुत डेप्थ में आपको बताऊं, ठीक है। तो ये था आज का लेक्चर, इंशाल्लाह आपको पसंद आया होगा, मुझे उम्मीद है। और बाकी ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते रहें। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आपने जो है वो एक जो वेबसाइट होती है या वेब पेज होता है उसको किस तरीके से रिस्पॉन्सिव हम बनाते हैं Dreamweaver cc के डिज़ाइन डिज़ाइन व्यू में रहते हुए, ठीक है। तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और जिसमें आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और see you in the next video. Thank you.